तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को बेसिकली इसमें क्या करें, एक अच्छा सा प्रॉब्लम है, चलो इसको सॉल्व करते हैं सब लोग मिलके। कहता है, कहते हैं कि gravitational potential in a region, एक रीजन में जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है वो पहले से ही डिफाइन है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की जो वैल्यू है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। Gravitational potential V is equal to कहते हैं ट्वेंटी न्यूटन पर के जी और multiplied by x plus y और x प्लस वाई मीटर में है, ठीक है। तो ये कहते हैं। तो पहला प्रॉब्लम यही है इनका कि show that this equation is dimensionally correct. तो सबसे पहले मुझे यही शो करना है कि क्या ये इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है। तो चलो, तो इधर क्या डायमेंशन बना, तो इधर का जो डायमेंशन बना दिस साइड डायमेंशन, तो वो बना न्यूटन के जी मीटर, ठीक है। This is the right side dimension, ठीक है, राइट हैंड साइड डायमेंशन ये है। तो इधर जो भी है, इस भी का डायमेंशन कितना होगा, तो भी जो होती है वो जो होती है dB, अगर आप फार्मूला पढ़े होगे तो E is equal to minus D V over D R. तो डी वी की वैल्यू माइनस डी वी की वैल्यू E डॉट डी आर होता है। तो E is equal to mass multiplied by, नहीं, E इज इक्वल टू, हाँ, जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है उस इलेक्ट्रिक फील्ड को मैं लिख सकता हूँ यहाँ से, electric force is equal to mass multiplied by electric field. तो इलेक्ट्रिक फील्ड को मैं लिख सकता हूँ फोर्स अपान मास। तो यहाँ से अगर मैं फोर्स अपान मास अगर मैं इसको पुट कर दिया बच्चों, तो देखो ये फार्मूला कैसा दिखेगा। तो electric field is equal to force upon mass और ये डिस्टेंस डी आर। तो ये जो है ध्यान देना ये मास है, ठीक है। तो ऊपर न्यूटन और मास का के जी और ये डिस्टेंस है तो ये मीटर। तो ये इस आर राइट हैंड साइड का डायमेंशन लेफ्ट साइड डायमेंशन बराबर है। तो जो पहला जो पार्ट है फर्स्ट पार्ट, वो हमारा जो ए पार्ट था दैट इज सॉल्व, सॉल्व हो गया कि equation is dimensionally correct. Given equation is, given equation is dimensionally correct. तो ये डायमेंशनली करेक्ट आ गया है, ठीक है ना। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये डायमेंशनली करेक्ट आ गया। चलो बी पार्ट इसका देखते हैं। तो बी पार्ट ये कह रहे हैं ये कि अगर हमारा find the value of the gravitational field at the point X and Y, तो leave your comment in X Y I J K में लिखना है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आपको twenty x comma y x twenty x plus y दिया हुआ है, तो हमें उस पॉइंट पर एक्स पॉइंट पर फील्ड और पोटेंशियल की वैल्यू निकालनी है। तो ये जो पार्ट है, चलो इस पार्ट को अगर मैं सॉल्व करूँगा तो जो बी पार्ट है इसको सॉल्व करने के लिए बच्चों देखो यहाँ से जो पार्ट बी है वो कहते हैं जो पोटेंशियल की वैल्यू है वो पहले से दिया हुआ है ट्वेंटी x plus y, ये तो हमारा दिया हुआ गिवन है, ठीक है। तो अब यहाँ पर कोई पॉइंट पी है स्पेस में, इस पी पॉइंट पर एक्स कॉमा वाई पर फील्ड की वैल्यू कितनी होगी, तो ये इस क्वेश्चन को वही कर सकता है जिसको फार्मूला याद हो फील्ड और पोटेंशियल में क्या रिलेशन होता है। तो electric field E is equal to minus D B over D R होता है। तो ये तो भाई एक एक्सिस के लिए है ना, ये तो एक डायरेक्शन में, एक्स में लगा लो, वाई में लगा लो, जेड में लगा लो, लेकिन थ्री डायमेंशनल स्पेस में इसको कैसे लिखते हैं, तो इन जनरल जो इसको लिखते हैं नेट फील्ड वेक्टर में is equal to minus D B over D X I cap minus D B over D Y J cap minus D B over D Z K cap. तो ये एक अच्छा सा बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है। तो आई होप कि इन, ये जो फार्मूला है वो सबको याद होना चाहिए कि फील्ड और पोटेंशियल में रिलेशन क्या है। और ये जो है वो सिंगल डायरेक्शन के लिए है, सिंगल, सिंगल डायरेक्शन मतलब या तो एक्स में लगा लो या तो वाई में लगा लो। ये अब ये जो है वो थ्री डाय-, थ्री डायमेंशन है, तो तीनों डायमेंशन में लगेगा। तो सिंपली कुछ नहीं करना है, पोटेंशियल की वैल्यू ट्वेंटी एक्स प्लस वाई रख लेना है, डेरिवेटिव ले लेना है, किसी भी पॉइंट पर फील्ड की वैल्यू आ जाएगी यार। तो चलो, तो अगर मैं इसको आगे सॉल्व करता हूँ तो देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड ई की वैल्यू तो इतनी रहेगी रहेगी, तो minus D B over D X और D B over D X. अब यहाँ पर पोटेंशियल की वैल्यू छाप दो, तो पोटेंशियल की वैल्यू अगर यहाँ पर छापोगे तो कितना होगा भाई, तो पोटेंशियल यहाँ रखोगे तो पोटेंशियल की value twenty x comma y J cap है, ठीक है, और minus D B over D Y और ये आ जाएगा plus twenty plus x plus y potential की वैल्यू जे कैप, और मैं ये जेड वाला लिख नहीं रहा हूँ, ये टर्म यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा। तो अब यहाँ तुम, तुम देखोगे डेरिवेटिव लो, माइनस ट्वेंटी बाहर आ गया, एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव लोगे तो वन होगा और वाई का ज़ीरो हो जाएगा, और ये आई कैप पहले से चला रहा था, माइनस ट्वेंटी यहाँ से बाहर आ गया और यहाँ से एक्स का, एक्स का डेरिवेटिव लोगे, अ, वाई के रिस्पेक्ट में तो ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि एक्स कांस्टेंट ट्रीट हो रहा, और यहाँ पर वाई की डेरिवेटिव वाई के रिस्पेक्ट में वन हो जाएगा, तो ये जे कैप पार्शियल डेरिवेटिव मैं ले रहा हूँ। तो यहाँ से तुम जब सॉल्व करोगे बच्चों तो ये आ जाएगा ट्वेंटी आई कैप और minus twenty J cap, this is nothing but it is the net electric field present in the space at the point X and Y. तो ये वाला जो वैल्यू है ये हमें निकल के आ गया। This is the solution of the part B. अब सी पार्ट क्या कर रहे हैं देखो, तो find the magnitude of the gravitational force particle 500 gram at the origin. अगर इस फील्ड में मैं, हाँ ध्यान देना, इस फील्ड में ये जो फील्ड हम लोग निकाल के लेके आए हैं इसी फील्ड में मैं ओरिजिन पर, ठीक है, इसी फील्ड में अगर मैं ओरिजिन पर यहाँ पे ऐसे इसको बना लो, यहाँ पे ये जो है बेसिकली पार्ट, हम्म, ये बेसिकली पार्ट सी है। तो इसी फील्ड में अगर ओरिजिन पे मैं कोई मास रखता हूँ, ये जो मास है, ये इस मास की वैल्यू है 500 ग्राम। 500 ग्राम का मतलब होता है बच्चों 0.5 ये केजी। तो 0.5 केजी अगर मैं, तो इस पे कितना फोर्स लगेगा, तो सिंपली हमें फोर्स की वैल्यू याद है, force is equal to mass multiplied by electric field. तो अगर हमें वेक्टर में निकालना हो तो फोर्स वेक्टर और मल्टीप्लाइड बाय मास और मल्टीप्लाइड बाय इलेक्ट्रिक वेक्टर। तो मास यहाँ कितना है 0.5 और इलेक्ट्रिक वेक्टर यहाँ पे 20 आई कैप और माइनस ट्वेंटी जे कैप। तो ये कुछ नहीं है, ये क्या है, एक वेक्टर फॉर्म है यार। तो वेक्टर फॉर्म में हमें एफ का मैग्नीट्यूड चाहिए, तो एफ मॉड नेट फोर्स जो आएगा वो 0.5 और माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर और प्लस माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर अंडर रूट। तो कुल मिला के ये तुम देखेंगे बच्चों तो ये कितना आ जाएगा यार, तो 0.5 और मल्टीप्लाइड बाई 20 और मल्टीप्लाइड बाई रूट टू, ठीक है। तो यहाँ तुम देखोगे तो ten root two newton is the final solution of this problem. तो आई होप कि ये समझ में आ गया होगा। Thanks for watching this video.